Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 19 February 2021 के DAINIK JAGRAN के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी मोटिवेशनल लाइन को देख लेते हैं कि जब तक जीना तब तक सीखना, अनुभव ही जगत में सर्वश्रेष्ठ शिक्षक है। ये बोला था स्वामी विवेकानंद जी ने। और अगर आप पढ़ भी रहे हैं तो ये जो आप जॉब के लिए पढ़ रहे हैं या नौकरी के लिए पढ़ रहे हैं तो ये आप सीख रहे हैं, तभी तो जब सीखेंगे तभी तो आप उसको प्रैक्टिकली करेंगे। यानी कि अगर आप कोई क्वेश्चंस मैथ सॉल्व कर रहे हैं, रीजनिंग सॉल्व कर रहे हैं, जीएस याद कर रहे हैं, तो ये आप प्रैक्टिस ही तो कर रहे हैं, सीख रहे हैं। और जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो वो प्रैक्टिकल हो जाएगा। तो सीखने की जो चाहत है वो आपकी हमेशा बरकरार रहनी चाहिए, क्योंकि जितना आप सीखेंगे उतना आपको अनुभव प्राप्त होगा और आप बेहतर से बेहतर कर पाएंगे। तो अब आज के न्यूज़पेपर को शुरू करते हैं। सबसे पहले नेशनल न्यूज़। दो नेशनल न्यूज़ है हमारी कि इंटरनेट मीडिया पर, यहाँ पर होगा लगेगी लगाम, इंटरनेट मीडिया पर कसेगी लगाम, बनेंगे नए नियम। और दूसरी न्यूज़ है कि जून से शुरू हो सकती है जनगणना और एनपीआर की प्रक्रिया। देखिए यहाँ पर हेडिंग आपको दिख जाएगी, इंटरनेट मीडिया पर कसेगी लगाम, बनेंगे नए नियम। अब जिस तरीके से ट्विट, ट्विटर ने किसान आंदोलन में अपना रुख दिखाया, उससे भारत सरकार ने अब इस पर कई तरीके के प्रतिबंध लगाने, यानी इंटरनेट मीडिया पर कई तरीके के प्रतिबंध लगाने की घोषणा करी है। अब इसमें सबसे पहले तो जो जैसे विदेशों में होता है कि अब जैसे अमेरिका में आंदोलन, आंदोलन सॉरी जो ट्रंप द्वारा भड़काया गया था अपने समर्थकों को, उसके बाद क्या हुआ था कि ट्विटर ने ट्रंप का अकाउंट डिलीट कर दिया था। अब सोचिए, अगर एक राष्ट्रपति का, वो भी अमेरिका के राष्ट्रपति का अकाउंट डिलीट कर दिया जा सकता है, तो फिर इंडिया में जो ऐसे भड़काऊ पोस्ट डाल रहे थे, ट्वीट कर रहे थे, उनके लिए कोई कार्रवाई क्यों नहीं करी गई। तो ये दूसरा रवैया है जो किसी भी मीडिया का है, वो सिर्फ इंडिया के लिए है, चाहे वो ट्विटर हो, व्हाट्सअप। जैसे व्हाट्सअप भी नए नियम ला रहा है प्राइवेसी के, उसमें लोगों की निजता का उल्लंघन माना जा रहा है, ये भी व्हाट्सअप का नियम सिर्फ इंडिया के लिए है। फेसबुक में भी कई ऐसे ऐसी ऐसी कमियां हैं जो सामने आती हैं। तो इन सबको देखते हुए ही अब भारत सरकार नए नियम लाने की घोषणा कर सकती है। ट्विटर, व्हाट्सअप, फेसबुक जैसे इंटरनेट मीडिया पर लगाम कसने की तैयारी पूरी हो गई है। सरकार संबंधित कानून में संशोधन कर जहां यूजर्स के अधिकारों को मजबूत करने जा रही है, वहीं यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि किसी आपत्तिजनक और भड़काऊ पोस्ट को हटाने के लिए सरकार के आदेश का तत्काल पालन किया जाए। माना जा रहा है कि मंगलवार तक इस संबंध में घोषणा हो जाएगी। और इसमें केंद्रीय IT मंत्रालय ने ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। इसके तहत कंपनियों से डाटा का स्थानीयकरण करने और पूरी तरह से भारत में कंपनी के रूप में अपना रजिस्ट्रेशन कराने के लिए कहा जा सकता है। अभी सिर्फ बिलिंग के लिए इंटरनेट मीडिया की सॉरी इंटरनेट मीडिया की बड़ी कंपनियां अपनी भारतीय इकाई को दर्शाती हैं।
नेक्स्ट है कि जून से शुरू हो सकती है जनगणना। तो ये कोरोना काल में हुआ था कि 130 सालों में पहली बार ऐसा हुआ था कि कोरोना की वजह से जनगणना को रोक दिया गया था। और अब जब कोरोना पर एक तरीके से इंडिया में काबू पा लिया गया है तो अब इस प्रक्रिया को पूरा करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि 130 सालों में ऐसा हुआ था कि जब जनगणना रोकी गई थी। अब जून से इसे करने की बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि पाँच राज्यों में पंचायत चुनाव होने हैं जो जून की स्टार्टिंग तक कंप्लीट हो जाएँगे। सारे एग्जाम भी हो जाते हैं बोर्ड के, तो इसलिए वो जनगणना का समय चुना जा रहा है। स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंट लाइन वर्कर्स और अधिक आयु वर्ग के प्राथमिकता वाले समूहों को कोरोना की वैक्सीन लगाने के बाद इस साल जून से जनगणना और एनपीआर को अपडेट करने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। जून तक पाँच राज्यों में चुनाव का काम भी पूरा हो जाएगा। 130 साल में पहली बार कोरोना महामारी के कारण जनगणना की प्रक्रिया को रोकना पड़ा था। अब इसे अगले साल फरवरी तक पूरा करने की तैयारी है। पहले आशंका जताई जा रही थी कि वैक्सीन की सीमित उपलब्धता और 30 करोड़ प्राथमिकता वाले समूह की बड़ी संख्या के कारण इसमें काफ़ी लंबा समय लग सकता है, लेकिन कोरोना महामारी की जानकारी रखने वाले हेल्थ केयर वर्कर्स में लगभग सत्तर फीसदी ने ही वैक्सीन ली है। इसी अनुपात में यदि फ्रंटलाइन वर्कर्स और 50 साल से अधिक उम्र के लोग भी वैक्सीन लेते हैं तो पहले की तुलना में अपेक्षाकृत कम वैक्सीन की जरूरत पड़ेगी। अब नेक्स्ट पेज है हमारा इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में एक न्यूज़ है कि फेसबुक ने ऑस्ट्रेलिया को किया अनफ्रेंड, और ये जो अनफ्रेंड किया गया है वो खबरों के इस्तेमाल पर ऑस्ट्रेलियाई कंपनी को भुगतान करने की व्यवस्था पर किया गया। यानी कि आप पहले अगर कोई न्यूज़ लाते हैं लाता है फेसबुक तो उसके लिए ऑस्ट्रेलिया कंपनी को पेड करना पड़ेगा। तो ये एक तर्क था फेसबुक ने जब ऑस्ट्रेलिया को अनफ्रेंड कर दिया है। खबरों के मुताबिक फेसबुक और ऑस्ट्रेलिया के बीच टकराव इस हद तक बढ़ गया है कि इस दिग्गज इंटरनेट मीडिया ने इस देश को अनफ्रेंड कर दिया है। इस अमेरिकी कंपनी ने गुरुवार को ऐलान किया कि उसने अपने प्लेटफॉर्म पर ऑस्ट्रेलियाई लोगों के न्यूज़ देखने और साझा करने पर रोक लगा दी है। फेसबुक ने यह कदम ऑस्ट्रेलियाई सरकार के उस प्रस्तावित कानून के विरोध में उठाया है जिसमें खबरों के इस्तेमाल पर ऑस्ट्रेलियाई कंपनी को भुगतान करने की व्यवस्था की गई है। यह कानून फेसबुक और गूगल को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है हमारा बिजनेस पेज। बिजनेस पेज में तीन न्यूज़ हैं। पहली न्यूज़ है कि डिस्कॉम के लिए नियम की व्यवस्था जल्द। डिस्कॉम यानी कि जो हमारा बिजली विभाग होता है, बिजली सेक्टर होता है, उसमें इलेक्ट्रिक सेक्टर जो होता है उसको डिस्कॉम बोलते हैं। और दूसरा है कि टोल संग्रह पचानवे करोड़ के पार पहुंच गया है, क्योंकि अब कैश वाली, अगर आप कैश देते हैं तो आपको दुगना देना पड़ेगा टोल प्लाजा पर, और अगर फास्टैग है तो आपको 40 से 30 परसेंट की छूट मिलती है। और तीसरा, तीसरी न्यूज़ है कि मासिक जीएसटी संग्रह बीस हजार करोड़ पार पर ले जाने का लक्ष्य है।
तो पहली न्यूज़ से शुरू करते हैं। टोल संग्रह पिचानवे करोड़ के पार पहुँच गया है। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने कहा है कि उसने देश भर में राष्ट्रीय राजमार्गों पर 100 फीसदी कैशलेस टोल संग्रह प्रणाली का लक्ष्य हासिल कर लिया है। प्राधिकरण ने बताया कि बुधवार को देश भर में एनएच स्थित टोल प्लाजा पर फास्टैग आधारित लेन देन की कुल संख्या करीब 60 लाख पर पहुँच गई है। उसने इससे उस दिन इन व्यवस्था के तहत टोल संग्रह भी पिचानवे करोड़ रुपए को पार कर गया। एक बयान में एन एच ए आई ने कहा कि एनएच स्थित टोल प्लाजा के सभी लेन पूरी तरह फास्टैग समर्पित होने के बाद से दो दिन में ढाई लाख से अधिक फास्टैग बिके हैं। सरकार ने इस सप्ताह सोमवार मंगलवार को के दरमियान रात 12 बजे से देश भर में एनएच स्थित सभी टोल प्लाजा पर 100 फीसदी फास्टैग व्यवस्था अनिवार्य कर दी थी। सरकार ने यह भी कहा था कि बिना फास्टैग लगे वाहनों के लिए टोल टैक्स दोगुना हो जाएगा। यह व्यवस्था लागू होने के बाद अगर कोई भी वाहन एनएच पर स्थित किसी भी टोल प्लाजा से बिना फास्टैग के गुजरता है तो उसे दो गुना टोल देना पड़ रहा है। नेक्स्ट है कि डिस्कॉम के लिए नियामकीय व्यवस्था जल्द। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिजली क्षेत्र को आश्वस्त किया है कि सेक्टर की समस्याओं को दूर करने के लिए केंद्र सरकार काम कर रही है। उन्होंने गुरुवार को कहा कि सरकार बिजली वितरण कंपनियों यानी डिस्कॉम के लिए जल्द नीति एवं नीति एवं नियामक व्यवस्था जारी करेगी। पिछले समय के दौरान नियमन और प्रक्रियाओं में जो सुधार हुए हैं उसने उनसे बिजली क्षेत्र पर परिदृश्य बेहतर दिख रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार बिजली को उद्योग के हिस्से के रूप में नहीं बल्कि इसे एक अलग क्षेत्र के रूप में देखती है। इसी वजह से इस सेक्टर को लेकर केंद्र का रुख समग्रता वाला दिख रहा है। प्रधानमंत्री कार्यालय के बयान के अनुसार एक वेबिनार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि उपभोक्ताओं के पास किसी भी अन्य खुदरा वस्तुओं की तरह अपने बिजली आपूर्तिकर्ता को चुनने का भी अधिकार होना चाहिए। नेक्स्ट है कि मासिक जीएसटी संग्रह दो लाख करोड़ पार पर ले जाने का लक्ष्य। उद्योग व व्यापार के विकास के लिए खजाना खोलने वाली सरकार अब जीएसटी कलेक्शन को भी बढ़ाने में जुट गई है। सरकार जीएसटी की मासिक वसूली दो लाख करोड़ रुपए तक पहुँचाने की तैयारी कर रही है। जीएसटी का रिकॉर्ड संग्रह इस वर्ष जनवरी में एक दशमलव दो लाख करोड़ रुपए था। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के मुताबिक यह स्तर छूने के लिए कई स्तर पर तैयारी चल रही है। सीबीआईसी के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि जीएसटी संग्रह बनाने के लिए फिलहाल विभाग का ध्यान बिजनेस टू बिजनेस की ओर अधिक है। उन्होंने बताया कि 10 फीसदी बिजनेस टू बिजनेस सेगमेंट से 80 फीसदी से अधिक का जीएसटी संग्रह हो रहा है। विभाग बी टू बी यानी कि बिजनेस टू बिजनेस संग्रह प्रणाली को और मजबूत करने की दिशा में काम कर रही है।
नेक्स्ट पेज एडिटोरियल, तीन एडिटोरियल हैं हमारे। पहला है कि फिर दगा दे सकता है चीन। देखिए जिस तरीके से चीन अब वापसी कर रहा है पेंगोंग झील के इलाके से, लेकिन उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। भारत चीन को यही याद दिलाए तो बेहतर है कि जिस तिब्बत के जरिए वह लद्दाख और अरुणाचल पर नियत खराब कर रहा है, उसी तिब्बत पर उसका कब्जा गैरकानूनी है। इसी पर लिखा गया है आर्टिकल, और यह आर्टिकल लिखा है centre for Himalayan Asian studies studies and engagement के चेयरमैन एवं वरिष्ठ पत्रकार विजय क्रांति द्वारा। दूसरा आर्टिकल है कि घुटने टेकता आपराधिक न्यायिक तंत्र। गवाही की समस्या आपराधिक न्यायिक तंत्र को ध्वस्त करने का काम कर रही है, इससे आम जन का भरोसा टूटता है। इसी पर लिखा गया आर्टिकल, और यह आर्टिकल लिखा है उत्तर प्रदेश के पूर्व पुलिस महानिदेशक यशपाल सिंह द्वारा। और तीसरा आर्टिकल है देश विरोधी एजेंडे के मोहरे। और जिस तरीके से अब टूल किट वाला जो मामला आया है, फिर महाराष्ट्र वाला, इसमें अब देश विरोधी ही एजेंडे काम कर रहे हैं, ऐसा दिख रहा है। तो इसी पर लिखा गया है ये आर्टिकल। तो पहले आर्टिकल से शुरू करते हैं। महीने नौ महीने तक लद्दाख के पेंगोंग झील इलाके में भारी जमावड़े के बाद भारतीय और चीनी सेनाओं द्वारा अपने अपने सैनिकों को पीछे हटाने से दोनों देशों के बीच सैनिक तनाव कम होना हो गया है, लेकिन भारत में अभी भी चीन की नीयत के प्रति संदेह कम नहीं हो रहा। संसद में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया कि लंबी आनाकानी के बाद चीन पीछे हटने को इस कारण राजी हुआ कि उसे समझ में आ गया कि भारत चीनी दादागिरी के आगे झुक नहीं सकता है। एक्चुअल में जो पेंगोंग झील है उसके इधर फिंगर फोर बोलते हैं, फिंगर फोर, और इधर फिंगर एट। तो जो चीनी सेना है वो अभी फ़िलहाल में यहाँ पर है, जो यहाँ से वापसी कर रही है, और जब इसने दखल अंदाजी करी थी तो वो यहाँ तक आ गई थी। उसके बाद फिर भारतीय सेना को आगे आना पड़ा था। अब क्या हुआ कि यहाँ से पहले तो ये यहाँ पर गए, जब आठ दौर की बातचीत चली थी, उसके बाद सॉरी सात दौर की बातचीत चली थी, उसके बाद अब इन्होंने जब नौवें और दसवें दौर की बातचीत हुई है तब ये यहाँ से पलायन कर रहे हैं। भारतीय सेना भी अब यहाँ पर आ गई, लेकिन भारतीय सेना अभी यहाँ पर जमी हुई है, क्योंकि वो जानती है कि अगर चीनी, क्योंकि चीन का भरोसा नहीं किया जा सकता है, वो कभी भी जिस तरीके से इससे पहले उन्होंने अचानक हमला बोल दिया था तो उस वैसा फिर से कारनामा कर सकती है, इसलिए भारतीय सेना अभी पूरी तरीके से सतर्क है। पेंगोंग झील इलाके में चीन के पीछे हटने के कई आयाम हैं जिस पर ध्यान दिया जाना जरूरी है। यह पहली बात यह है कि लद्दाख के गलवन, हॉट स्प्रिंग गोगरा और देपसोंग में विवाद अभी ज्यों का त्यों है। ये इलाके हिमालय के बहुत ऊंचे हिस्से में हैं, जहां सर्दियां अत्यधिक कठिन होती हैं। चीनी सेना के लिए यह पहला मौका है जब किसी टकराव वाली हालत में उसे इतने ठंडे इलाके में तैनात किया गया है, जबकि भारतीय सेना को गलवन के निकट सियाचिन में पाकिस्तान से लोहा लेने का बहुत लंबा अनुभव है। चीनी सेना के पेंगोंग के पीछे हटने का एक कारण यह भी है कि सर्दियों में हथियारबंद टकराव को टालना चाहता था, इसलिए सर्दियाँ खत्म होने के बाद चीन की नीयत फिर से नहीं बदल जाएगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। लद्दाख में चीन ने जो कार्रवाई की उसके पीछे चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग का यह इरादा था कि सीमित लड़ाई से लद्दाख का मोर्चा फतह कर कम्युनिस्ट पार्टी के शताब्दी सम्मेलन में हीरो बनकर उभरेंगे। लेकिन भारतीय सेना ने चीनी सेना को जैसी चुनौती दी उसके बाद उन्हें डर सताने लगा कि लंबे समय तक सीमा पर भारत के साथ उलझे रहने से उन, उनकी छवि एक कमजोर नेता के रूप में बनेगी और आजीवन पद पर बने रहने के बजाय लेन देन भी, भी पड़ सकते हैं, लेने के देने पड़ सकते हैं। इसके बजाय भारत के लिए सही रणनीति यह होगी कि वह तिब्बत और शिनजियांग पर चीन के औपनिवेशिक कब्जे को चुनौती देते हुए उसे बताए कि तिब्बत की जिस जमीन पर वह खड़ा होकर लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश के भूभाग पर दावा करता आ रहा है और सैनिक धमकियां दे रहा है, वह उसकी खुद की उपस्थिति गैरकानूनी है। अगर मोदी सरकार चीन को इस सच का आईना दिखाने का साहस करती है तो तिब्बत की आज़ादी के इच्छुक अमेरिका, यूरोप और जापान इस अभियान में कूदने को तैयार हैं। नेक्स्ट है घुटने टेकता आपराधिक न्यायिक तंत्र। बीते दिनों उत्तर प्रदेश में हुआ एक और एनकाउंटर चर्चा में आ गया। लखनऊ में हुए इस एनकाउंटर में एक ब्लॉक प्रमुख अजीत सिंह की हत्या का मुख्य आरोपित और कुख्यात शूटर गिरधारी मार दिया गया। पुलिस के अनुसार गिरधारी उसकी गिरफ्त से भागने की कोशिश कर रहा था। अजीत सिंह की हत्या जनवरी के पहले सप्ताह में लखनऊ में ही कर दी गई थी। उसका स्वयं का आपराधिक इतिहास था, वह हिस्ट्री शीटर था, परंतु एक संगीन वारदात का अहम गवाह भी था। उसकी गवाही चार दिन बाद आजमगढ़ में होनी थी। गवाहों की हत्या का यह पहला मामला, हत्या का पहला मामला नहीं है। इस तरह के मामले रह रहकर सामने आते रहते हैं। कई बार तो अदालत परिसर में ही गवाही, गवाहों की हत्या कर दी जाती है। देश और समाज के हित में यह जरूरी है कि न्यायिक तंत्र हर कीमत पर शक्तिशाली और प्रभाव, प्रभावशाली बना रहे। अंग्रेजों ने वर्तमान अधिकार आपराधिक न्यायिक तंत्र को 1861 के आसपास स्थापित किया था, अर्थात अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद। ऐसा नहीं है कि अंग्रेजों ने आनन फानन इस तंत्र को खड़ा कर दिया। उन्होंने जो भी किया सोची समझी रणनीति के तहत किया। उस समय उसके सामने दो उद्देश्य थे, दोबारा कोई विद्रोह ना हो और तंत्र को खड़ा करने में कम से कम खर्च आए। इसलिए तंत्र की पहली कड़ी पुलिस को थाने पर बहुत सशक्त बनाने, बनाते हुए थानेदार को ढेर सारे अधिकार दिए। चूंकि विवेचना की एजेंसियों, एजेंसियां ही संदेहास्पद मानी जाती हैं, इसलिए अभियोजन पक्ष आधी लड़ाई यानी कि जो गवाह होते हैं उनको जो प्रक्रिया होती है उसमें उनको काफ़ी समय लग जाता है। और इसमें क्या होता है कि गवाह या तो फिर बाद में खुद ही हट जाता है या फिर मुकर जाता है। किसी गवाह की हत्या पूरे आपराधिक न्यायिक तंत्र को खुली चुनौती है, यहाँ तक कि शासन तंत्र को चुनौती है। फिर भी हमारी विधायिका, न्यायिक प्रक्रिया या फिर साक्ष्य अधिनियम की धाराओं को बदलने पर विचार ही नहीं कर रही हैं। जो नियम कानून अंग्रेज, अंग्रेजों ने देश को गुलाम बनाने, बनाए रखने के उद्देश्य से एक रणनीति के अंतर्गत बनाए थे, वे आज भी चल रहे हैं। अखबारों में विपक्षी नेताओं के रोज बयान आते हैं, कानून व्यवस्था बहुत खराब है, कोई नहीं पूछता कि जब आप शासन में थे तो कौन थे, कानून में क्या बदलाव किए गए। देश आज भी उन्हीं आपराधिक कानूनों प्रक्रियाओं और साक्ष्य अधिनियम में शासित है, जिन्हें अंग्रेजों ने देश को गुलाम बनाए रखने के लिए डेढ़ शताब्दी पहले बनाए थे। तो हम अपने को पूर्णतः स्वतंत्र कैसे कह सकते हैं? डेढ़ सौ साल पहले लोग और समाज की सोच भिन्न थी, आज स्थिति बिल्कुल भिन्न है। आज पुराने कानूनों से पेशेवर अपराधियों को रोक पाना असंभव है, खासकर जब उन्हें विधायक और सांसद बनने तक की छूट उपलब्ध है। नेक्स्ट है कि देश विरोधी एजेंडे के मोहरे। इस पर हैरानी नहीं कि बहुचर्चित टूल किट मामले में जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है वैसे वैसे साजिश की परतें सामने आ रही हैं। कनाडा में बैठे खालिस्तानियों ने जिस आसानी के साथ कर्नाटक की दिशा कर्नाटक की जो दिशा रवि हैं और महाराष्ट्र की निकिता एवं शांतनु को अपने साथ मिला लिया, उससे यही संकेत मिलता है कि ये तथाकथित पर्यावरण हितैषी ऐसी गतिविधियों में, में पहले से लिप्त रहे होंगे और इसी के चलते खालिस्तान तत्वों ने इन्हें अपने लिए उपयोगी पाया। आखिर इन्होंने बिना कुछ सोचे समझे उनकी साजिश में शामिल होना क्यों स्वीकार कर लिया? क्या कोई इतना अज्ञानी हो सकता है कि चाय और योग के देश वाली भारत की छवि नष्ट करने के लिए अभियान का मकसद न समझ पाए? इन तीनों को खालिस्तानियों से मिली भी, मिली भगत ने उन तत्वों की याद दिलाई जो पर्यावरण की आड़ में देश विरोधी ताकतों के मददगार माने माने जाते हैं। इसकी अनदेखी भी नहीं की जा सकती कि कड़ाकुलम में परमाणु ऊर्जा संयंत्र के खिलाफ किस तरह पर्यावरण रक्षा की आड़ में लंबे समय तक आंदोलन चलाया गया। इसी तरह इसी तरह के कुछ और आंदोलन अन्य परियोजनाओं के खिलाफ भी चलाए गए हैं। इनमें से कई के पीछे स्वदेशी संगठनों का हाथ पाया गया है। ऐसे तत्वों के बारे में खुफिया ब्यूरो की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि कई गैर सरकारी संगठन पर्यावरण रक्षण के बहाने विदेश से पैसा लेकर विकास से जुड़ी परियोजनाओं का विरोध करते हैं। तो अब नेक्स्ट पेज है हमारा स्पोर्ट्स पेज। स्पोर्ट्स पेज में दो न्यूज़ हैं। पहली न्यूज़ है कि वीवो जो मोबाइल कंपनी है वो आईपीएल 2021 का मुख्य प्रायोजक होगा और दूसरा है कि ओलंपिक समिति के अध्यक्ष बनेंगे हशीमोतो। दोनों न्यूज़ हैं, देख लीजिए कि पहले देख लेते हैं ओलंपिक वाली न्यूज़। शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में सर्वाधिक बार भाग लेने का रिकॉर्ड बनाने वाली सीको हाशिमोतो को टोक्यो ओलंपिक आयोजन समिति का प्रमुख चुना गया है। होशिमोतो ने चार बार शीतकालीन और तीन बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भाग लिया है और अब उन्होंने नया इतिहास रचा, क्योंकि जापान में शीर्ष पदों पर कम महिलाएं पहुंची हैं। टोक्यो ओलंपिक आयोजन समिति के पुरुष प्रधान कार्यकारी बोर्ड की बैठक के बाद छप्पन वर्षीय हशिमोतो को आयोजन समिति का अध्यक्ष चुना गया है। वह तिरासी वर्षीय योशिरो मोरी की जगह लेंगे।
नेक्स्ट न्यूज़ है कि वीवो आईपीएल 2021 का मुख्य प्रायोजक होगा। इंडियन प्रीमियर लीग के चेयरमैन ब्रजेश पटेल ने गुरुवार को घोषणा की कि इस साल के संस्करण के वीवो मुख्य प्रायोजक होंगे। पटेल ने आईपीएल नीलामी के स्वागत भाषण के दौरान कहा कि वीवो की वापसी हुई है। इस संस्करण को वीवो आईपीएल 2021 के रूप में जाना जाएगा। वापसी पर वीवो का स्वागत है। आईपीएल चेयरमैन ने यह भी पुष्टि की कि आईपीएल 2021 में प्रशंसकों के स्टेडियम में लौटने की काफ़ी संभावना है। पटेल ने कहा कि प्रशंसकों को वापस लाने के लिए इंतजार नहीं कर सकते। काफ़ी संभावना है कि इस साल के आईपीएल में उनकी मौजूदगी रहेगी। हम बंद दरवाजों के पीछे एक सत्र का आयोजन कर चुके हैं। तो ये आज का यानी 19 फरवरी 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।